प्रेंड वेलकम टू था फर्स्ट लीप चैनल अजका हमारा टॉपिक के एसस्टी के कोश्चन को डिसक्स करना है जो कि हमारे दो यार उननीस का कोश्चन पेपर है जी तो इसी की कोश्चन को हम डिसक्स करेंगे तो चली आई स्टाट करते हैं आज का वीडियो और जिन लोगों न अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब दिरूर कर ले है इसके आने वाली व इसके पूर्मे टु डिगरी पूरु पेस्तित हैं दिये गए विकलपों मैंसे सब्सक्राइब का दोनों ही इसके सही है, ब्याक्ख्या भी सही है और भी सही है, नेस्ट कुछन हमारा, समय छेत्र पर दिये गए A, B और C कत्रों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चैन कीजिए, पहला है A, कुछ देशों का देशांत्रे विस्तार अधिक होता है, जिसके कारण हुआ एक से जिद एक मानक समय अपनाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है, प्रत् Film को एक गंटे। इचophone 24 समय छेत्रों में बाटा गया था यह भी B और C सही है और A गलत हैं, option C ये A, B, C सही है, option D है हमारा A और B सही है, C गलत है, तो इसका right answer हो option C, A, B, C सभी यानकी वो चीज़ें सही है, next question हमारा प्रत्वी की सत्य से सुरू कर बायू मंडल की परतों के सही करम का chain कीजिए, तो इसमें हमें देखना है कौन सा यानकी करम इसका सही चल रहा है, फहले देखो जोब मंडल, समताब मंडल, मद्य मंडल, बायू मंडल, वहर मंडल, option B है, वहर मंडल, समताब मंडल, मद्य मंडल, जोब मंडल, बाहा वायू मंडल, Option C है मद्य मंडल, जोब मंडल, बाहर मंडल, समताप मंडल, बाहर वायू मंडल Option D है समताप मंडल, मद्य मंडल, बाहर वायू मंडल और वहर मंडल तो देखिए हमें इसमें बहुत आसान है जोब मंडल सबसे नीचली परत होती है तो इसमें कहीं नहीं दिख रहा, option A में दिख रहा है, तो यह हमारा right answer हो जाएगा, जो bundle होगे, समताप होगे, मद्ध मंदल, बायर bundle हो बायर bundle हो बायर bundle हो जाएगा, यह हमारा बिलकुर सही है, next question देखते हैं, रितुवन निमलेकित कारणों में ऐसे किस कारण से होती है, मकर रेकापा सूर की सीधी करण है, साड़े तेश डिगरी परपड़ती है, option C है, प्रत्वी का परिक्रमन और एकी दिसाम है, उसके अच्च का जुखा होना, option C है, प्रत्वी के अपने अच्च पर इर्द गिर्द ग्रोड़न के कारण आवा मंदल बनता है, option C है, प्रत्वी का अच्च अपनी कच्छी सत्य से 7.56 का कौन बनाता है, तो इसका option बिलक परिवर्दन का कारण है नेस्ट कुछिशन है मारा प्रतिसत के अनुसार वायू मंदल में कौन सा प्रमु को गटक है ऑप्शन एक कारवन डाई ऑक्साइड ऑप्शन भी है नाइट्रोजन ऑप्शन सी है हीलियम ऑप्शन डी है ऑक्सिजन तो इसमें सबसे ज्यादा जो पाई जाती है नाइट्रोजन गैस पाई जाती है जो कि 78 परसेंट है तो इसलिए राइट अंसर होगा ऑप्शन बी नेस्ट कुछिशन है महासागरी दाराओं के विशामा निम्न लिकतनों मैंसे कौन से सही है एट ठंडी दारा दुर्वी अत्वा उच अच्छांसों से जल को उसनुकटी बंदी अत्वा निम्न अच्छांसों की ओल ले जाती है लेबरा डोर एक गर्म धारा है सीधिया है जिस इस्तान पर गर्म और ठंडी दारा है मिलती है वह इस्तान पिश्व का सर्वत्तम मतस्चे छेत्र माना जाता है आप्शन दिये इसके ए और सी सही है आप्शन बी है बी और सी सही है आप्शन सी केवल ए सही है आप्शन डी ए और बी सही है तो इसका जो राइट आंसर है आप्शन देखिए ए ए और सी तो नहीं सही है क्योंकि लेवराड़ एक मार्क गर्म धारा यही यही क्या है गलत है इसमें तो इसलिए राइट आंसर ऑप्शन ए नेस्ट कुशन है हिमनद हिमनद के निछेपड को कहा जाता है हिमोड लोयस या तटबंद या समुत्री गोफा तो इसको किसको कहा जाता है वो हिमोड को कहा जाता है ऑप्शन ए बिलकुल राइट आंसर है नेस्ट कुशन है कतन ए और बिन्यम लिगत वनस्पतियों मेंसे किसकी विशेष्टाओं का वरड़न करते हैं या वनस्पति उत्री गोलार्थ के उच्छ च्छांसव पचास से सत्तर में पाई जाती है बिये इसे टेगा के नाम से भी जाना जाता है अब आप्शन है इसके किसे जाना जाता है तब भी संकुदारी बन के नाम से आएगा तुष्छ लिए दोकुवसर इसमें से हमार बन सकते हैं नेस्ट कुर्शन है, निमले कितमे से कौन सी गंगा ब्रामा फुत्र वेसिन की विशेश्टा नहीं है, अप्शन ए, मैदाने छेतर में जन संक्या गनात्व अती अधिक है, अप्शन बी, डेल्टा, छेतर में ग्रोब बनों से अच्छांदित है, अप्शन बी, C, भूमी, क् चेतर के में करतन और धहन क्रसी की जाती है, अप्शन D है, मैदाने छेतर में ओक्स बोल लेक, चाप, जील, चिन्नित है, तो इसका जो राइट अंसर है, अप्शन C, भूमी, क्रसी के लिए इस चेतर में करतन और धहन क्रसी की जाती है, नेस्ट कुर्शन है, तैराक, तैरा सोरी तेराक मृत सागर में तेर सकते हैं इस सागर में ठंटी धाराओं की अपेच्चा गर्म धाराओं की उत्पत्ति अधिक हैं Option B, यह सागर निमने जवार भाटों की अपेच्चा उच्छ जवार भाटों को अधिक अनुभव करता है Option C है, नमक की मात्रा की अधिक्तम सागर को सगन बनाती है Option D, पवने सागर जलकी सत्यापत तीब्र गती से चलती है तो इसका राइट हैं सागर, Option C, नमक की मात्रा की अधिक्तम सागर को सगन बनाती है Next Question है, भूमी उपयोग के संधर्व में A और B कतनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चैन कीजिए Option A है, सरी, कतना यह भूमी उपयोग से आज से भूमी का केवल क्रशी और वन के लिए उपयोग है B है, भूमी उपयोग मुक्यत है, अपनी इस्तला क्रत्ती के द्वारा निर्दादित होता है इसके Option है, A, गलत है और B, सही है Option B है, B और B दोनों सही है Option C, A और B दोनों गलत है option d a a सही है और b गलत है तो हमें इसमें देखने है कौन सा हमारा right answer है वो है हमारा option c a और b दोनों ही क्या है गलत है next question है रच्छक मेखलाएं मदद करती है मिर्दा में नमी बना रखने में मिर्दा के उपर से जलके प्रवा को मंद करने में option c अबना लिकाओं को वर्णिने से रोकने और मिर्दा 6 को बचाने में option d पवन की गती को रोक थाम कर मिर्दा आवरण के सरच्छण में तो इसका right answer है option d पवन की गती को रोक थाम कर मिर्दा आवरण के सरच्छण में next question है मिर्दा परिष्छे दिखा की मौटाई का कौन सर निर्दारेत करता है समय बनस्पतियात परणे जाती जलवाई उच्चा वच तो वो करता है समय option A बिल्कुल सही है next question है बित्रण के आधर पर संसाधना को बरगी करत किया जा सकता है option है A नवी करिनी संसाधन और अनवी करिनी संसाधन option B है जेव संसाधन और अजयव संसाधन option C सर्व व्यापक संसाधन और इस्तानी संसाधन option D बास्त्विक संसाधन और सभावे संसाधन तो इसका राइट अंसर है option C सर्व, व्यापक संसाधन और इस्थानी संसाधन Next question है विविद समाज के संदर्व मैं निमलिक कतना हूँ मैंसे कौन सा सही है जिसमें संस्कृती और सत्ता में विवनताय मिलती हो Option B है जिसमें भासा, धर्म और संस्कृती में समानताय होती है Option C जिसमें भासा, संस्कृती और धर्म में विवनताय और समानताय पाई जाती हो Option D है समाज जिसमें भासा, धर्म और संस्कृती में विवनताय और असमनताय पाई जाती है तो इसका जो राइट अंसर है हमारा Option C जिसमें बासा संस्कृति और धर्म में फिविन्यताएं और समानताएं पाई जाती हूँ नेस्ट कुर्शन है निमने लिख कतनों में से कौन सा लिंक जेंडर रूडी वन धरणा को चुनाती देता है option A मैलाएं फैसन परस्त होती है option B मैलाएं जिम्मेवार बान चालक होती है option C मैलाएं पालन पूशन करने वाली होती है option D मैलाएं बहुत बहावग होती है तो इसका यो राइट अंसर है option D मैलाएं बहुत बहावग होती है नेस्ट कुर्शन है नारी मताधिकार अंदोलन कारियों की निमने लिखित में से कौन सी मुख्य मांग है उप्शन A महिलाओं के लिए नौकर साइब भूमिका का अधिकार उप्शन B धनी महिलाओं के लिए वैस्क मताधिकार उप्शन C है स्रम वर्ग के लिए वैस्क मताधिकार option D महिलाओं के लिए मताधिकार तो इसका जो right answer है option D महिलाओं के लिए मताधिकार next question है जातकों के विशे में निमले कतनों में से कौन सा सही है इनकी रचना सामाने लोगों द्वारा की गई थी जिनने जैन सादूं द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया option B इनकी रचना बहुत बिच्छों द्वारा की गई थी जिनने सामाने लोगों द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया option C इनकी रचना जैन सादूं द्वारा की गई थी जिनने सामाने लोगों द्वारा लिखा गया और उनका संकलन किया गया Option T इनकी रचना सामने लोगों द्वारा की गई थी जिनने बहुत बिच्छों द्वारा लिख्या गया और उनका संकलन किया गया तो इसका जो राइट आंसर है हमारा Option D इनकी रचना सामने लोगों द्वारा की गई थी बहुत बिच्छों द्वारा लिखा गया और उनका संक्लन किया गया नेस्ट कुश्चन है आईने अकवरी के विशेम है निमली कत्रों में से कौन सा सही है आप्शन ए है इसमें अकवर के पूजरों और अकवर के सासन की गटना का विरंड दिया गया है आप्शन भी यह मिर्जा हाकिम दरा लिख़ी गई जो अकवर के धरवारियों में से एक था ओप्शन सी है यह अकवर के प्रिसासन के विविद पहلियों के विषेम है संपन सांख की विरवंड पिस्तूत करती है आप्शन डिया यह अकवर नामा सीर्षक के अंतरगत अक्वर के सासन के इतियास की तीन जिल्दाओं में से पहली जिल्द है तो देखिए यह हमें अक्वर आईने अक्वरी के बारे में बात कर रहे थे इसमें क्या आया आप्शन सी बिल्कुल सही है यह अक्वर के प्रिशासन के बारे में जानकारी हमें देती है नेस्ट कुशन है निम्न लिखित में से किसने अपनी कृतियों को भी सामिल करते हूं बाबा गुरु नानक की रचनाओं को गुरु मुखी में संकलित किया है ऊप्सन 1 गुरु अंगत आप्सन 2 गुरु अर्जुन अप्सन जिकुरु तेख भादर आप्सन D गुरु गोविंद सीम तो इसका जो राइट आनसर है ओप्सन ए गुरु अंगत नेस्ट कुशन है एथिन ये लोगतंत्र की निमलिखित में से कौन सी एक विशिष्टा नहीं थी सभी नागरिकों को सेना वा नौ सेना में अपनी सेवाएं देनी होती थी आप्शन भी है मामलों के निर्ड़ाओं के लिए आयवत की गई सभाव में से मैं सभी नागरिक उपस्तित होते थे आप्शन सी है कई पदवपन युक्तियां लोट्री के माद्यम से की जाती थी आप्शन डी तीस से अधिक उम्र के उन सभी प्रुसों और महिलाओं को पूरुन नागरिक प्राप्त थी जो दास नहीं थे तो इसका अंसर है आप्शन ए सभी नागरों को सेना वन नौसाव नाम है अपनी सेमा क्या देनी होती थी नेश्ट कुशन है समद्र गुप्त की निम लिखित में से कौन सी ऐसी नीति थी जो विशिष्ट रूप से दच्छनापत सासकों के लिए थी आप्शन ए और उसके दर्वार में उपस्तित होते से ऑप्शन सी इन्होंने हार सुविकार की वह इन्हें पुने सासन करने के लिए अनुमती दी गई ऑप्शन डी उनके सामराज्चों को उखाड फैका गया और उन्हें समद्र के सामराज का अंग बनाया गया तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी उनके क्या किया उनके सामराज्चों को उखाड फैका गया नैस्ट कुस्षन है निमन लिकित का मिलान कीजिए ये लॉंग बड़ा कुस्षन है इस वे से तोड़ा सा आगे पीछे करके देखना पड़ेगा देके यह दिया है और इसका इधर दिया है नामावली ओके तो देखिए पहला दिया है हमारा कला की हुए तकनीक जो असली जैसे तस्वीरों को बनाने में सायक थी हना चित्रकारी जिसमें भारती बूद रस्वों को अनुटा अनुच्छुआ दिखाया जाता था सी भारत में यूरोपी और यूरोप बासियों की एस्वर पूरुट जीवन सैली धन संपदा और रौब दाव दरसा चित्रकाला डी है ब्रिटिस सामराजबादी इत्यास और विजैई दरस्वों को चित्रित करने वाली चित्रकाल यह है नामा वली नैना विराम रौप चित्रन इत्यास चित्रकला और तेल चित्रकला तो इसका जो राइट अंसर है ऑप्षन इसका जो हमारा ऑप्षन बनेगा यहां से वो हमारा डी बनेगा वो हमारा बनेगा यहां से डी नेस्ट कुशन है अठारवी सदाप्दी के अंतिम चरण में बंबई मदरास और बंगाल प्रेसिडेंसियों का विकास इस्ट इंडिया कंपनी के किन व्यपारियों केंद्रों से हुआ ए नागपूर मुद्रे दिल्ली बी है पूरे मदरास कलकत्ता तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पूरे मदरास कलकत्ता अठारवी सदाप्दी के अंतिम चरण में बंबई मदरास और बंगाल प्रेसिडेंट का विकास इस्ट इंडिया कंपनी के सूरत मदरास व्यपारियों के इंद्रों से हुआ था इसलिए ऑप्शन बी बिल्कुल सही है नेस्ट कोशन है ए और बी कतना पर बहुत महायान के संद्रों विचार कीजिए और सही उत्र का चैन कीजिए बौद धर्म के इस रूप में बुद्ध की उपस्तती कुछ संकेतों या उप्योग करते हुए मूर्तियों में दिखाई गई बी है इसका महायान बौद के आने के साथ ही बौदिशत्तों में विश्वास समाहिद हुआ आप्शन दिये हुए है ए गलत है बी सही है ए और बी दोनों सही है ए और बी दोनों गलत है महायान बौद के आने के साथ ही इसलिए इसका राइट अंसर है आप्शन ए महलवारी और रियतवारी राजसो प्रणालियों के संदर में A और B कतनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चैन कीजिए A है इसका महलवारी बंगाल प्रेशिडेंसी के उत्तर पस्चिम प्रांतों के लिए युक्तित थी जबकि रियतवारी व्रेटिस नियंतरण वाले दच्छन भारती इलाकों के लिए थी B है महलवारी में गाउं का मुक्या पूरे गाउं के संकलत राजसो को कंपनी को अदा करता था जबकि रियतवारी में क्या था किसानों के साथ सीधा समझाता किया जादा था Option है केवल b, b दो राजसो व्यवस्ताओं के बीच अंतर को सहीषपस्ट करता है Option डिये केवल a, दो राजसो व्यवस्ताओं के बीच अंतर को सहीषपस्ट करता है तो इसका जो right answer है option B A और B दोनों राजस विवस्ताओं के बीच अंतर को सही स्पस्ट करते है Next question है हमारा सूफी संत के मकवरे को जाना जाता है इदगा, गुल्फ स्रोस, दरगा, खानखा तो वो जाना जाता है हमारा किस से दरगा Next question है विश्ता देद का सिद्दान्त 11 वी सताब्दी में प्रिताविश किया गया बास बनना द्वारा, एक नात द्वारा, सकुवाई द्वारा, रमानुष द्वारा तो किसके द्वारा किया गया था? रमानुष द्वारा Option D का right answer है Next question है भारत में 1772 में इस्ताब्द कीगी दीवानी अदालत के संबंद में A और B कतनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चैन कीजिए A है इसका, यह एक फौजदारी अदालत थी, B है, यह European जिला अदिशाओं की अद्च्छता मा चलता था Option है इसके, A और A गलत है, B सही है, Option B है, A और B दोनों सही है, Option C है, A और B दोनों गलत है, Option D, A सही है, B गलत है तो इसका जो राइट अंसर है, Option A, A गलत है, B सही है, एक फौजदारी अदालत क्यात नहीं थी, तो इसका राइट अंसर है, Option A Next Question है, हमारा, Garrison नगर से अविप्राय है, कले बंद वसाव, जहां सैनिक रहते थे, वह इस्तान जहां बेवन उत्पादन केंद्रों के माल को बेचा जाता है, वह एक महत्रून प्यापारिक पतन नगर, Option D यह नगर से लगे हुए भूमी, जो इसे माल की आपूर्ती करती है तो इसका जो राइट अंसर को हमारा, Option A, Garrison नगर से, Garrison नगर किसको बोला जाता, जो कले बंद वसाव रहते था, यहां सैनिक रहते थे, उसको क्या बोला था, Garrison नगर बोला जाता था, तो दोस्तों यह थे कुछ 30 Question, SST के, और इसके 30 Question नेक्ट वीडियो में मिलेंगे आप को, तो प्लीज अगर वीडियो चले के प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जोना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब भी शेदूर कर लिजिए, थेंक्यू